आपके लाइफ में कितना भी बुरा टाइम क्यों ना चल रहा हो पर आप अगर देखने का नजिरिया बदलो तो सब कुछ ब्यूटिफुल लग सकता है इसी एक ब्यूटिफुल मैसेज के साथ आज की मुवी आती है All the Bright Places ये Hollywood romantic movie आज में आपको explain करने वाला हूँ ये movie इसी नाम के novel पर based है इस movie को बहुती beautifully shot किया किया है इस movie के music, dialogues बहुती best है तो चलिए इस beautiful movie को explain करना start करते है movie start होती है और हमें हमारा main character Theodore दिखता है Theodore को jogging करना अच्छा लगता है पर आज वो एक अलगी चीज़ देखता है हमारी और एक main character में दिखती है जिसका नाम होता है Violet Violet breach पर खड़ी हुई है और अब वो suicide कर सकती है Theodore ये देखता है और वहाँ से भागते भागते उसके पास आजाता है ये उसे दूर से देखनी पा रहा था ये उसके पास आता है और कहता है कि तुम कर क्या रही हो जब Violet मूटती है तब Theodore उसे पहचानता है ये दोनों एक की स्कूल में पढ़ते है Violet उसे कहती है कि प्लीज यहाँ से चले जाओ थियो इसे चोड़ कर नहीं जा सकता कहता है कि यह सही नहीं होगा अब थियो भी इस ब्रीज पर चड़ जाता है Violet कहती कि कर क्या रही हो और ये इस ब्रीज पर खेलने लग जाता है Violet को डर लगता है और फिर ये दोनों नीचे आ जाते है नेक्स डे एक दूसरे से फिर से स्कूल में मिलते है पर इन दोनों में awkward silences है इसके बाद हम देखते हैं कि थियो डर अपने counselor के पास आया हुआ है थियो डर ने previous में किसे जगडा किया था इसी वज़े से उसे counselor के पास आना पड़ता है एक counselor उसके life के बारे में उसे बुचता है पर थियो डर इसे seriously नहीं लेता उसे नहीं लगता कि एक counselor उसे किसी भी तरीके से help कर सकता है इसके बाद हमें lunch break दिखाया जाता है lunch break में Violet को उसे मिलने के लिए एक उसका friend आता है यह उसका ex boyfriend था इसके science हमें movie में दिखाये गए है Violet इसे बात नहीं करना चाहती थियो डर भी इसी lunch room में होता है यहाँ पर अपने friend से Violet के बारे में पूछता है हमें पता चलता है यह Violet की sister मर गई थी उसे बहुत दुख हो रहा था इसी वज़े से वो breach पर थी थियो के friend उसे बुछते है कि तुम उसमें क्यों interested हो थियो किसी में भी interested है यह बहुत ही अजीब हुने लगता है थियो के दो ही friend होते है पर यह उसके best friends होते है थियो भी हसता है और मानता है कि हाँ यह ज़रा weird तो है शाम घर पर आता है तो उसके sister को उसके counselor का already call आया होता है उसके sister उसके लिए worried होती है थियो कहता है कि अब से मैं ज़रा अच्छा से behave करूँगा मैं इससे deal कर लूँगा पर sister उसपर believe नहीं करती उसके sister उसे कहती है कि फ्रीज में तुमारे लिए actual खाना मैंने बनाया है ऐसा भी कुछ भी मत खा लेना और वो अपने जॉब के लिए चली जाती है थियोडोर की sister ही उसका सब कुछ खयाल रखती है थियो की mother जाता तर बहार ही रहती है ये दोनों brother sister एक दुसरे से बहुत प्यार करते है थियो के लिए उसकी sister एक मदर की तरह ही है रात में वाइलेट पैरेंट्स के साथ डिनर कर रही होती है तो भी उसके फादरों से पुछते है कि आज का दीन तुमारा कैसा था हमारे लिए भी ये बहुत ही difficult था एक्चुल में ये वही दिन है जब वाइलेट की sister मरी थी उस incident को एक साल अब हो चुका है और उसकी sister के एक website थी चाहा पर उनके बहुत सारे photos होते है ये वह देखता है वाइलेट को writing भी अच्छी लगती है जो उसने अपने blog पर लिखी होती है रात में थियोड और वाइलेट की sister के memorial place पर भी जाकर आता है अब next दिन आता है class चल रही होती है तो ये वाइलेट आती है और उससे एक कुरसी गीर जाती है सब लोग उस पर हसने लग जाते है थियोग भी अपनी कुरसी लेता है और fake देता है और सब लोग हसना बंद कर देते है थियोग को सब लोग free की समझते है थियो ने अभी जो किया ये देखकर वाइलेट उसकी तरफ देखती और हसती है ये जो क्लास चल रहा है ये जो क्रेफिका है इसमें इन सब को assignment दिया जाता है वो जिस जगा पर रह रहे हैं उसके आस पास के सब wonders उन्हें देख कर आने है इन मेंसे दो wonders के बारे में इन्हें लिखता है ये उनका school project है इसमें वो partner भी choose करते है तियों कोई idea अच्छा लगता है और वाइलेट का वो partner बनना चाता है वो वाइलेट के पास जाता है और कहता है क्या तुम perfect day पर believe करती हो वाइलेट को एक perfect day देना चाता है और वाइलेट कहती है कि मुझसे सवाल बोचना ज़रा गलत है रात में वाइलेट अपनी मदर से बात करती है उसे project नहीं करना कहती है कि मैंने teacher को समझने की कोशिश की पर उन्होंने कहा कि कब तक तुम घर में बेटी रहोगी तुम ज़रा बाहर निकलना चाहिए मदर कहती है कि उन्होंने सही कहा है तुम यह करना चाहिए आज रात party होने वाली है वाइलेट की friend ने उसे invite किया था तो इस party में चली जाती है इस party में वाइलेट को फिर से उसका ex boyfriend मिलता है वो उसे कहता है कि चलो कहीं बाहर चलते है वाइलेट कहती है कि मुझे जल घर जाना है यह कहता है कि कब तक तुम उस accident को लेकर upset रहोगी तुम यह move on कर लेना चाहिए यह उसे practically push ही कर रहा होता है वाइलेट उस पर नाराज हो जाती है और चली जाती है थोड़ी दर में वाइलेट को इंस्टाग्राम की एक notification आती है थियो ने उसकी गाना काते हुए एक वीडियो बनाई होती है और उसमें वो वाइलेट को tag करता है इस गाने के पहले उसे कहता है कि मुझे call कर, मुझे तुमसे बात करनी है और एक आना होता है कि मैं उसे breach पर मिला वो सुजायर करने वाली थी है यह बहुत ही funny गाना हों बनाता है और उसे बात करनी के लिए कहता है वाइलेट गुसा हो जाती है और उस post को delete करने के लिए थियो को कहती है थियो delete कर देता है और कहता है कि मुझे तुमसे बात करनी है मुझे लगता है कि हम फिर से उस horrible time से नहीं गुजर सकते है वायलेट कहती है कि ये क्या कह रहे हो थियो डॉर कहता है कि एक book का quote है पुछता है क्या मैं तुमसे अब मिल सकता हो ये दोनों फे वाक पर चलते है थियो फिर वायलेट से कहता है कि मैंने तुम्हारी website देखी वो बहुत ही beautiful थी थियो कहता है कि मुझे पता है कि ब्रीच पर accident हुआ था वायलेट कहता है कि तुम्हारी करने की कोई भी जरूरत नहीं है मैं आप suicidal नहीं हूँ थियो हसता है और कहता है कि मैंने तुम्हारी जान बचाई है वायलेट कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है पर थियो कहता है कि हाँ ऐसा ही है वायलेट फिरों से बोचती है कि तुम मुझे चाहते क्या हो थियो कहता है कि तुम्हारे साथ मैं प्रोजेक्ट करना चाहता हो वायलेट कहती है कि मुझे इसमें इंटरस्ट नहीं है तियो कहता है कि बाहर जाना लोगों से मिलना तुमारे लिए अच्छा हो सकता है वायलेट बोलती है कि मुझे लोगों से मिलना अच्छा ने लग रहा लोग बहुत ही घटिया होते हैं तियो कहता है कि सच कहे रही हो पर कुछ लोग सच मुझ में तुम्हारा अच्छा भी चाह सकते हैं याने कि खुद के बारे में यो कहता है थियो फिर कहता है कि हमें जाना चाहिए छोड़ी छोड़ी चीज़ें पर बहुत बड़ा कुछ हमें दे जा सकती है हमारे लिए एक बड़ा significance ये create कर सकती है शायद तुम्हें वहाँ जाकर वो पसंद भी आ जाए वाइलेट कहती कि मुझे पता है कि मुझे वो पसंद नहीं आएगा वाइलेट को डिप्रेज देखकर थियो कहता है कि तुम्हारे लिए मेरे पास एक और बुक का quote है कि मैं टीचर से बात करने वाली हूँ मैं प्रोजेक्ट नहीं करने वाली और वहाँ से चली जाती है नेक्स डेम स्कूल में देखते है कि वाइलेट टीचर से बात करती है पर टीचर सब चीज के लिए मना करतेते है स्कूल से वापस आते वग थियो से वो फिर से मिलती है थियो फिर से उसे insist करता है अब वाइलेट मान जाती है वेती की ठीक है पर मैं गाड़ी में नहीं बेटने वाली उसकी सिस्टर की डेथ क्या एक्सिडन में हुई थी इसलिए बहुत ही डरती है थियो भी इसके लिए मान जाता है ये दोनों फिर बाइसिकल पर निकल पड़ते है रस्ते में थियो पुछता है कि अगर तुमें कहीं भी जाना होगा तो तुम कहा जाओगी वालेट अपनी सिस्टर के साथ कैलिफॉर्निया में रहे रही थी वो फिर से वहाँ जाना चाहती है थियो कहता है कि मैं कहीं ऐसी जगा जाना चाहता हूँ जहाँ पर पहले कोई भी नहीं गया होगा थियो फिर जंगल में उसे एक स्पॉर्ट पर लेकर आता है इन्हें स्कूल प्रोजेक्ट में बता गया था जो उनके आसपास की इने wonders देखने है पर थियो वाइलेट को एक stone के बास लेकर आता है ये उनकी state इंडियाना का highest point है पर जंगल में किसी ने पत्थर रख दिया है इस तरह से है लगता है थियो फिर इस पत्थर पर जर जाता है और वाइलेट को भी उपर हने के लिए केता है उसे बुछता है कि सबसे उची जगा पर आकर तुम्हें कैसा लग रहा है वाइलेट के दिये कि मैंने life में इससे घटिया चीज नहीं देखी और ये दोनों हसने लग जाते है इसके बाद थियो कुछ penis लेता है और वहाँ वो थे इसके memories में इस penis को गार देता है वाइलेट की तरफ वो stare करने लग जाता है वाइलेट कुछती है ये क्या कर रहे हो थियो कहता है कि ये competition है ये दोनों एक दूसरे के साथ अब जरा comfortable होने लग गए है रात में सिस्टर के साथ जब थियो डिनर कर रहा होता है तो सिस्टर गोश्टी कि तुम मुझे जरा अलग लग लग रहे हो थियो कहता है कि ऐसा तो कुछ भी नहीं है वाइलेट जब जरा study कर रही होती है तो थियो डर्के quote उसे याद आते ये वो search करती है और उसे message करती है ये दोनों अलग अलग quote एक दूसरे को message करते है तो ये वो फिर directly वाइलेट के घर के बाहर आ जाता है वो उसे उसके साथ चलने के लिए कहता है वाइलेट मानने रहे होती है ये दोनों वाइलेट अपनी sister के बारे में कहने लग जाती है वो कहती है कि मेरी sister भी तुमारी तरह boss ही थी ये कहती है ये कहती है कि जब भी मेरा दिन बुरा होता था तो वो मुझे कहती है हमारी life सिर्फ एक moment से हम दिन याद नहीं रखते तो इन moments हम याद रखते है इससे हमेशा वाइलेट मोटिवेट होती थी और उससे अच्छा लगता था वाइलेट कहती है कि मेरी sister मेरी एक best friend थी उसकी sister को define करता है कि एक best friend थीओ वाइलेट से बुझता है कि तुम्हारे ग्रेवस्टोन पर तुम क्या लिखोगी वाइलेट कहती है कि मैं यहाँ पर थी यानि कि इस दुनिया में वो थी यसा वो अपने ग्रेवस्टोन पर लिख कर जाना चाती है थीओ को यह बहुत ही पसन आता है थीओ उस पर आसता है और कहता है कि आप मैं तुमसे उचुरा लूँगा मैं भी अपने ग्रेवस्टोन पर वही लिखूँगा इसके बाद हम देखते है कि नेक्स दिन वाइलेट का मोड ज़रा अच्छा होता है वो अपने फादर को भी वह जब अपने लौकर चेक करी लुखिती तो उसके लॉकर में एक स्चोन होता है उसमें लिखा होता हैuchar've बाते कर रहे है hazardous तुम एसकं क्यूं कर रहे है तुम जैसा हमेशा मुसे बात करती हो वैसा क्यों नहीं कर रही है यहाँ पर वाइलेट का एक्सपाफरेन आ जाता है और कहता है कि इसके साथ तुम क्यों हो थियो भी यही है तो इन दोनों में जगड़ा होने वाला था पर थियो अपने आपको रोक लेता है इसके बाद थियो कॉंसिलर के बाद हमें दिखाया गया है कॉंसिलर उसे फेस से बुचता है कि तुम यह लाइफ कैसी चल रही है थियो अपने कॉंसिलर से अभी भी बात नहीं कर रहा काउंसिलर थियो को आपसेट देखकर कहता है कि एक ग्रूप है जहाँ पर तुम जा सकते हो वहाँ पर तुम कुछ भी बोलो तो सब चीजे प्राइवेट रहेगी इसके बाद हम देखते हैं कि थियो रात में वाइलेट के घर के बाहर आता है वही पर वह सो जाता है सुबा वाइलेट के फादर देखते है तो उन्हें बहुत याजिब लगता है वाइलेट बाहर निकलती है और थियो से पुछती है कि तुम्हें कर क्या रहे हो थियो कहता है कि मैंने एक अमेजिंग जगा ढूंडी है जहाँ पर हम जा सकते है वह बहुत ही दूर है तो वाइलेट को कार में आना पड़ेगा वाइलेट इसके लिए स्टिकली मना कर देती है थियो कहता है कि मैं बहुत इसलो गाड़ी चलाओंगा मैं अच्छा ड्राइवर भी हो तो मैं कभी भी प्रॉलम ने होगा पर अभी भी वाइलेट उससे मान ने रही उसे कहता है कि कभी ना कभी तुम्हारे फियर को तुम्हें कॉंकर करना ही पड़ेगा वो अपनी गाड़ी की चावी फेक दिता है और कहता है कि सिर्फ तुम गाड़ी में आकर बैठ जाओ मैं तुम्हें फोस नहीं करने वाला वाइलेट की मदर फादर बाहर आते हैं और पूछते हैं कि क्या हो रहा है थियो उनके पास जाता है अपने आपको इंट्रटूस करवाता है थियो उनसे कहता है कि हम स्कूल प्रोजेक्ट कर रहे हैं हमें जारा बाहर जाना पड़ेगा उन्हें सब को समझाता है तो वाइलेट के पैरेंट्स भी इसके लिए मान जाते है वाइलेट घर में चली जाती है पर थोड़ी देर में बाहर आकर उसके साथ जाने के लिए रेडी हो जाती है यहां में दिखता है कि थियो अब अपनी कीज ढून रहा है फ्लो फ्लो में उसने फेक तो दी थी और उसे मिल नहीं रही थोड़ी दिर में इसी मिल जाती है और अब अपनी जर्णी पर ये निकल पड़ते है गाड़ी में बैटकर वाइलेट बहुत ही डर रही होती है पर वो गाना लगाती है थियो की गाने की चोईस बहुत ही अजीब हो गरीब है इस पर वो हसने लग जाती है जर्ण आप कमफटेवल महसूस करती है आगे गाड़ी में चलते है तो वाइलेट को फिर से उसकी सिस्टर की याद आती है वो कहती है कि जो भी हुआ था ये बहुत ही सडन हुआ था मुझे डारेक्ली होस्पिटल में ही पता चला कि मेरी सिस्टर गुजर चुकी है जो भी वाइलेट को सहारा देता है तियो फिर उसे उस जगा पर लेकर आता है ये एक छोटा सा रोलर कोस्टर होता है ये देखकर वाइलेट उस पर बहुत ही हसती है इसके बाद ये दोनों इस रोलर कोस्टर बेटते है और बहुत मज़े करते है वहाँ से वापस आते वक् book देता है कि जहां पर भी हम गए थे उसके बारे में अब तुम्हें लिखना है वाइलेट को लिखना अच्छा लगता था पर उसकी sister की जाने के बाद वो कुछ भी लिखने ही रही थी तो अब उसे वो कह रहा है कि तुम्हें कुछ लिखना है क्योंकि तुम राइटर हो वाइलेट हस्ते हो कहती है कि तुम बहुत ही पूशी हो थियो अपनी तारिफ में कहता है कि मैं बोल्ड हूँ एकसाइटिंग हो शेक्सी हो इस पर यह दोनों बहुत आस्ते है इसके बाद थियो कहता है तुम्हें पता है कि मैं तुम्हें क्यों इतना लाइक करता हूँ तुम्हें सब कलर्स मुझे दिखते है और वो भी फुल ब्राइटनेस में यहाँ बर शाम हो चुकी है जिस रस्त सशी से चल रहा होता है एक दिन हम देखते हैं कि थियो और वायलेट अपने फ्रेंड्स के साथ है थियो अचानक से किसा खायान में डूब Ớाता है इसके बाद वह एक दो दिनों के लिए गायव हो जाता है तुम्हें वरी करने की खिरह भी रिप्लाइव नहीं दूरा है क के फ्रेंड कहते हैं कि कभी-कभी थियो ऐसा करता है उसे कुछ स्पेस चाहिए होता है इसलिए एक-दो दिनों के लिए वो गायब हो जाता है पर हमेशा वो आपस आता है तो यह वरी करने कोई भी सरोत नहीं है दो दिने बात अच्छानक से वायलेट के घर पर थियो उसके प के पास लेकर आता है थियो वायलेट से कहता है कि लोग समझते हैं या अगर इस लेक में कोई नीचे तक गया तो अलग वर्ड में पहुच सकता है थियो अपने कब्ड़े निकालता है और स्मिंग करनी के लिए जाना चाहता है वायलेट को कहता है कि तुम डर क्यू रही हो वायलेट कहती कि मरने से मैं डर रही हूँ थियो कहता है कि मुझे पता है कि ये सच नहीं है वायलेट से पुछता है कि लाइफ में सबसे जादा किस चीज से तुम डरती हो वायलेट कहती कि मैं डरती हूँ कि मैं सही से जी नहीं पाऊंगी थियो कहता है यह ही तुमारा चा क्योंकि उसके लाइफ में उसकी सिस्टर बहुत ही इंपोर्टन्ट है थियो फिर से लेक के बॉटर में देखना चाता है तो कूच जाता है थोड़ी देर तक वो बाहर ने निकलता तो भारेट बहुत ही डर जाती है वो भी कूच जाती है उसे ढूनने की बहुत कोशिश करती पर ढून नहीं पाती वो उपर आती है तो थोड़ी देर में अचनक से थियो भी बाहर आ जाता है तो उसकार बहुत ही अपसेट हो जाती है उसे मारने लग जाती है वो कहती है कभी भी ऐसा मत करना क्यूं तुम इस तरह से गायब होते रहते हो तो बहुत ही गुस्से में है वो कहती है कि तुम्हारे बारे में मुझे कुछ ना कुछ तो रियल चीज बता वरना हमारा जो है कि सब कुछ खतम हो जाएगा थियो के बाड़ी पर एक बड़ा सा स्कार है इस बारे में हो कहता है वो कहता है कि मेरे फादर बहुत ही वाइलेंड थे और मैं बहुत ही छोट रहा था एक दिन उसके फादर वाइलेंट हो जुगे थे और थियो उनके सामने आ गया था इसी वज़े से उसे इंचूरी हुई थी क्यों फिर कहता है कि कभी-कभी मुझे कुछ स्पेस चाहिए होता है मैं मेरे थौट्स को सही से कर नहीं पाता वही दो दिनेों के लिए अकेले सोचने के लिए चला जाता है वायलेट भी उसे समझ लेती है रात में वो पुराने रेलवे स्टेशन पर आते है थियो ने वायलेट के लिए पहली बार जो सौंग लिखा था बीच का तो फिर से वो गाने लग जाते है ये दोनों दुसरे के बास आ जाते है और इंटिमेट हो जाते है इन्हें घर वापर जाना था पर रात बर यही सो गए होते है सुबा होने पर जल्दी से घर पोशते है वायलेट की मदर और फाइदर बहुत ही अफसेट है वायले हो फेकरने लगता है next day स्कूल में हम देखते हैं कि वायलेट का एक्स बाइफेंड फिरसे बात कर रहा हा दैं यहाँपर थियो आता है तो एक्स बाइफेंड के जाता है इस फ्रीके साथ तुम क्यू रहना वायलेट से कहता है कि अगर तुम थियो के साथ रहना चाहती हो तब ये सब चीजे तुमें इग्नोर करनी पड़ेगी वो दिल का बहुत ही अच्छा लटका है उसके साथ रहना है बहुत ही डिफिकल्ट है वायलेट बोचती है कि फिर तुम क्यों उसके फ्रेंड हो थियो का कहता है कि बच्पन से हम एक दूसरे की बेस्ट फ्रेंड से और मैं उसे आज फ्रेंड बहुत प्यार करता हूँ थियो अपने कॉल ने उठा रहा एक मैसेज की भी रिप्लाइ नहीं कर रहा वायरेट डिस्टब होती है और उसके घर पर आ जाती है थियो की सिस्टर से वह बात इसी वज़े से इस क्रूप को उसने जॉइन किया है वो अपने स्टोरी सबको सुना दी है थियो को भी कहा जाता है थियो अपनी प्रॉल्म में कहता है कि वह कभी-कभी बहुत ही गुश्य में आ जाता है वह फिर क्या करता है उसे समझ में नहीं आता इसके बाद थियो उसक कि हैपी मेमरीस हमारे पास है सिस्टर कहती है कि हमारे फादर बहुत ही घटी आदमी थे उन्होंने अगर कुछ अच्छी चीज की भी हुई होगी पर फिर भी वो हमें बहुत मारते थे इसी वज़े से हम उसे याद नहीं कर बाएंगे थियो पोच्छता है कि क्या ऐसे कुछ चीज थी जिससे हमारे फादर बदल सकते थे वो फिर से सही से लाइब जी सकते थे थियो को लगता है उसकी और उसके फादर में बहुत ही similarities है वो अपने फादर में अपने आपको ही देखता है सिस्टर कहती है कि मुझे नहीं लगता कि वो बदल सकते थे वो एक घटी आदमी थे थियो डूर बिलीव करने लग जाता है कि वो भी कभी बदल नहीं पाएगा वो घर पर आता है और वाँ वाइलेट है थियो अपसेट था इसी वज़े से उसने अपनी रूम सब दबाह कर दी थी इसके बारे में वाइलेट उससे पुछती है थियो कहता है कभी कभी मुझे बहुत ही खयाल आते रहते है इन्हें मैं कंट्रोल करने की कोशिश करता हो पर एक कंट्रोल नहीं हो रहे है थियो को अब लगता है कि वाइलेट का उसके साथ रहना सही नहीं है उस पर चिलाता है और निकल जाने के लिए कहता है एक दो दिन गुजर जाते है और थियो फिर से गायव हो चुका है वाइलेट थियो को वाइस मैसेज छोड़ती है और कहती है कि मैं बहुत ही सौरी हूँ मुझे ऐसा रियाक नहीं करना चाहिए था शाम में वाइलेट अपने फादर के पास है वो अपने फादर को बताती है कि किस तरह से वो और थियो पहली बार मिले थे उसके फादर उसके लिए वरी करते है वाइलेट कहती है कि तब मुझे जिसा लग रहा था अब मैं ऐसा मुझे नहीं लगता वो थियो को लेकर बहुत ही परिशान है फादर उससे कहते है कि तुम दोनों तो अलग-अलग जगा पर गए थे थियो वही किसी जगा पर होगा वाइलेट भी अब कार निकालती है वो सिर्फ कार में बेटने से भी डरती थी पर अब खुट ड्राइब करती है और अलग-अलग जगा पर जा कर देखती है जो वो लेक के पास आती है तो थियो की गाड़ी वहा होती है आगे चल कर थियो के कपड़े वगरा उसे मिलती है थियो ने यहाँ से कूट कर सुसाइड कर ली है वाइलेट बहुत रोती है जिस जगा पर भी यह जाते थे सब जगा हमें सुनसान दिखाई जाती है थियो का मेमोरेल भी होता है वाइलेट अपनी मदर से कहती है कि मैं थियो को बहुत ही मिस करती हो उसके मदर फादर उसे सहारा देते है वाइलेट से मिलने के लिए उसकी फ्रेंड भी आती है उसके फ्रेंड सुसेडल थी जिस चीजों से वो गुजर रही थी इन सब चीजों के बारे में वाइलेट को गयती है वाइलेट के थी कि मुझे पता ही नहीं था कि तुम इस सब से गुजर रही हो फेरेंट के थी है कि मैं हमेशा मेरी फिलिंग्स छपा कर रखती थी यह सीन रिप्रेजेन करता है किस तरह से लोग हम से चीज़े चुपा कर रखते है किसे के लाइफ में क्या जल रहा है या हमें कभी पता नहीं होता रात में वाइलेट थियो का मैप देखती है इस मैप के बारे में थियो ने कहा था कि एक दिन मैं तुम्हें एक अलग सी जगा पर लेकर जाना चाता हो इस जगा को थियो ने मार्ग किया था वाइलेट डिसाइड करती है और निकल पढ़ती है यह जगा एक बड़े से मेमोरियल के लिए बनवाई होती है यहाँ पर वाइलेट पढ़ती है कि यह जगा उन लोग के लिए डेडिकेटेड है जो कार अक्सिटन में मर गए थे यहाँ पर एक भूख होती है जिस वो एंट्रिस पढ़ती है इस एंट्रिस में थियो ने लिखा होता है कि मैं यहाँ था कि स्कूल प्रोजेक्ट जो था इसके बारे में उन्हें लिखने के लिए कहा गया था वाइलेट ने जो सब लिखा है यह सब प्लास को सुना रही है वे कहती है कि मैं चीजों के बारे में वरी करती थी पर वो मिनिंगलेस था मुझे लगता था कि इस लाइफ को जीने के मैं डिजर्विंग नहीं हूँ पर फिर फिर थियो मुझे मिला उसने मुझे सिखाया कि मुझे वरीड होना चाहिए कि मेरे लाइफ में जीनी पाऊंगी उससे मिलने के बाद मैंने रियलाइज किया कि मैं गलत चीज़ों को लेकर वरेड थी धियोंने मुझे सही से जीना कैसे है ये सिखाया उसने मुझे अलग-अलग जगा पर जाना सिखाया उसने मुझे सिखाया कि वर्ल में सबसे उचाई में जाने के लिए तो यह mountain climb करने कोई भी जरूरत नहीं है बहुत ही छोटी से अगली places भी आपके लिए बहुत ही बड़े हो सकते हैं वो आपके लिए beautiful बन सकते हैं अगर आप उनके लिए कुछ time निकालो कभी-कभी आप lost महसूस कर सकते हो वर फेर से आपको fight करना है उसने मुझे life में आगे कैसे बढ़ना है यह सिखाया उसने मुझे सिखाया है कि जिन्दगी में कितनी भी dark time क्यों ना हो पर फेर भी एक bright जगा होती है जहाँ पर infinite possibilities है इसके parallel scenes में हमें violet खुछ दिखाई देती है ठीओ जीस तरह से चाहता था कि violet अपनी life जीए उस तरह से हो जी रही है मुवी के सब messages इसी violet के dialogue में हमें पता चल जाते है यही movie end हो जाती है इस movie में हमने देखा कि छोटी छोटी चीज़े भी बहुती beautiful हो सकती है जब मैं record कर रहा हो तो भी पंचियों की आवाज आ रही है sun आने वाला है और sky बहुती blue है यह आज की दिन का सबसे beautiful moment है आज की वीडियो हम यही कतम करते है अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो please इस वीडियो को like कर दीजेगा मैं बहुत सारी इस तरह की movies लेकर आते रहता हो तो please इस चैनल को subscribe कर दीजे और bell notification आइकोन दबाने में मत भूलिये हम फिर सी मिलेंगे और एक नहीं movie के साथ तब ते के लिए thank you और आप अपने आपका खैल रखिये शायद आप इस bird को सुन सकते हो